तो वहीं कोटा से हमारे सहयोगी राजेंद्र भारद्वाज ने लोगों से उनकी राय जानी है, आइए आपको सुनवाते हैं।
का नया वेरिएंट omicron अब राजस्थान में भी दस्तक दे चुका है। लगातार पेशेंट बढ़ते जा रहे हैं। जयपुर में भी आज पेशेंटों की तादाद काफ़ी बढ़ी है। ऐसे में जिस तरह से वैक्सीन की जो बूस्टर डोज है वो किस तरह से कारगर होगी, इसके बारे में क्या समझते हैं सर?
सर, वैक्सीन की बूस्टर डोज तो साइंटिस्ट को पहले अप्रूव करनी होगी, because after all it is a human body and हमारे इंस्टीट्यूशन के अंदर तो हमने सभी को कंपलसरी कर दिया है that without double vaccine dose salaries will not be issued and people will not be hired, but it is a human body, तो हम लोग ऑलरेडी डो, डोज कंज्यूम कर चुके हैं। अब हमारा बॉडी इतना फिट है, स्टेबल है नहीं है कि वो बूस्टर डोज को एक्सेप्ट कर पाएगा नहीं कर पाएगा एजेड लोगों के साथ। तो साइंटिस्ट अगर इस चीज़ को ग्रीन सिग्नल देते हैं और ये टेस्टिंग के अंदर पास होता है and it is if it is safe for human body तो definitely we will accept it.
क्या वैक्सीन को अनिवार्य कर देना चाहिए?
सर, डेफिनेटली वैक्सीन हमारे बचाव के लिए है और मैं तो इनफैक्ट ये कहूँगा कि right to vote, right to purchase, हर चीज़ पर बैन हो जाना चाहिए। अगर वैक्सीन नहीं है तो हर चीज़ के ऊपर पाबंदी हो जानी चाहिए।
बच्चों को लेकर जो वैक्सीन है उसके लिए क्या सोचते हैं आप?
सर, सौ परसेंट बच्चों को वैक्सीन होना चाहिए क्योंकि बच्चों का जो इम्यूनिटी लेवल होता है वो बहुत ज़्यादा कम होता है। तो अगर बच्चों को वैक्सीनेशन होगा तो उनका इम्यूनिटी जो होगा वो भी बढ़ जाएगा, ताकि स्कूल ओपन हो चुके हैं तो उसमें भी बच्चे अ, मतलब परेशान नहीं हो पाएंगे और उनको जो ये बीमारी है कोरोना उससे बचने के लिए अच्छा हो पाएगा।
वैक्सीन को अनिवार्य कर देना चाहिए, ये बात कहाँ तक सही है?
सर बिल्कुल सही है, बल्कि मैं तो कहता हूँ इलेवन इयर्स के जो भी बच्चे हैं वहाँ से शुरू करना चाहिए, इलेवन टू एटीन ईयर्स, ताकि कम से कम क्लास सिक्स के जो ऊपर के बच्चे हैं उनको प्रोटेक्ट किया जा सके और वो रेगुलर स्टूडेंट बन करके स्कूल में आके पढ़ाई कर सकें अपना। और बाकी पेरेंट्स को भी इस चीज़ का ध्यान देना चाहिए कि वो इस चीज़ का ध्यान रख पा रहे हैं कि नहीं रख पा रहे।
तो तस्वीरें बिल्कुल साफ है। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला से काफ़ी आशा की जाती है और अपेक्षा भी की जाती है। तो कहीं ना कहीं लोगों की जो फरियाद लोकसभा स्पीकर ओम बिरला सुन रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं इन लोगों को राहत प्रदान की जाए, ऐसा आश्वासन यहाँ पर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला से दिया गया है। कैमरामैन विक्रम सिंह चौहान के साथ राजेंद्र।